आज मैं बात करूँगा blackheads के बारे में salicylic acid और retinoids का इस्तमाल और ये भी किसे आप naturally blackheads और whiteheads से निजात आसिल कर सकते हैं जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में जिकर किया कि किसी भी मसले को fix करने के लिए उसे समझना ज़रूरी है मैं आपको थोड़ी सी understanding देता हूँ, basics पे बात करेंगे, ज्यादा technicalities में नहीं जाएंगे लेकिन ये typical fix नहीं होगा कि जिसमें skin पे मुखतलिफ चीज़ें apply की जाती है strips का इस्तेमाल किया जाता, skin पे tape लगा के खींचा जाता और आप सिर्फ इसे बाहर से fix करने की कोशिश करते हैं symptoms को दबाने से या इस तरह के superficial treatment से ये दोबारा वापस आ जाती है तो आपको make sure करना है कि ये मसला हमेशा के लिए जड़ से खतम हो जाए black heads और white heads क्या है, इनमें क्या फरक है dermatology में इने comedones कहते हैं comedones की दो किसमें, closed comedones जिने white heads कहते हैं और open comedones जिने black heads कहते हैं black heads में skin के pores में मौझूद dead skin cells और sebum यानि skin पे मौझूद oil ये दोनों जब हवा में मौझूद oxygen के साथ react करते हैं इस अमल को oxidation कहते हैं इस oxidation के नतीजे में ये oil और dead skin cells अपना रंग बदल के स्या हो जाते हैं इसलिए इने open comedones कहा जाता है कि इन pores के उपर skin की कोई layer नहीं होती जबके दूसरी तरफ closed comedones या white heads हैं ये skin से covered होते हैं हवा में मौझूद oxygen इन तक नहीं पहुंच पाती और ये dead skin cells और sebum skin pores में जमा होने लगता जिसके नतीजे में hair follicles clogged हो जाते हैं main वज़ा है sebaceous glands की abnormality sebaceous glands का सही से function ना करना जिने oil glands भी कहते हैं ये skin को moisturize रखते हैं skin को bacteria से बचाते हैं water evaporation को रोकते हैं body के temperature regulation में help करते हैं ये dead skin cells और इस oil का mixture plus bacteria जिसे आम जबान में pus कहते हैं यहाँ जो ज़्यादातर लोग गलती करते हैं वो ये कि इसे बार बार धोने लगते हैं over wash करते हैं ये सोच के कि इस तरह से skin साफ हो जाएगी अक्सर इसके लिए synthetic scrubbers का इस्तिमाल किया जाता है facial creams का इस्तिमाल किया जाता है pore strips का इस्तिमाल किया जाता है देखें artificial cleansers को इस्तिमाल करने से skin पे मौझूद friendly bacteria propiona bacterium, acnes और कुछ और strains जो के हमारे मुदाफियती निजाम का भी सा ये good bacteria skin को protect कर रहे होते हैं bad bacteria से skin को over sterilized करने से friendly bacteria मर जाते हैं इनकी तादाद कम होने से bad bacteria की तादाद बढ़ने लगती है तो जब आप over wash करते हैं skin को sterilize करते हैं तो skin pores में infection का खतरा बढ़ जाता है ये problem हो ही क्यों रही है ये problem आ कहां से रही है असल मसला है androgen hormones की जयाती जो के sebaceous glands की abnormality की वज़ा बन रही है puberty या बलूगत में ये बहुत common है इसलिए blackheads का मसला teenagers में common है main hormone है testosterone ये लड़कों और लड़कियों दोनों में पाया जाता है एक weaker testosterone होता है और एक stronger testosterone होता है stronger को DHT बोलते हैं ये मसला DHT level बढ़ने की वज़ा से होता है अब सवाल ये पैदा होता है जो DHT में spike की वज़ा बनते हैं DHT का बढ़ावा level pore size को बढ़ाता है oil production को बढ़ाता है अब जब हमें वज़ा का पता चल गए तो इसे fix करना असान हो जाएगा अगर आप insulin spike को रोक लेते हैं और ये जानना भी ज़रूरी है कि insulin को trigger क्या चीज़ कह रही है category हमारे रोजाना के खाने में refined carbohydrates चुपे है refined carbs insulin spike की वज़ा बनते हैं दूसरे नमबर पे dairy products दूद या दूद से बनीवी चीज़ें दूद में progesterone समेथ दूसरे growth hormones की बरमार होती है androgens की बरमार होती है और ये hormones blackheads को मजीद बढ़ाते हैं और इस list में तीसरे नमबर पे है fat की एक किसम चिकनाई की एक किसम जो blackheads और whiteheads के मसले को मजीद बिगार देती है वो है omega 6 fatty acids सारे omega 6 fatty acids नहीं लेकिन ज्यादा थर specially हमारे रोजमर्णा के खाने के तेल में omega 6 की एक बड़ी मिगदार होती है और अगर fried snacks के और दूसरी तलीवी चीज़ों के शौकीन है तो जो तेल इस्तेमाल किया जाता है फ्राइंग में omega 6 से भरपूर होता है oxidized हो जुका होता है बार-बार इस्तेमाल की वज़ा से जिसकी वज़ा से इसमें जहरीले मादे पैदा हो जाते है खाने में से तेल हटा दें fish oil, flaxseed oil, chia seed oil, cod liver oil इनमें आपको vitamin D और vitamin A भी मिलता है इन्हें अपनी diet में शामिल करें फिर उसके बाद seafood और fish को अपनी diet में शामिल करें salicylic acid, lipophilic properties रखता है ये oil को हटाता है help करता है sebum को thin करने में sebaceous glands को shrink करता है और excess oil production को रोकता है retinoids, vitamin A derivatives vitamin A new cell synthesis को speed up करता है cell turnover बढ़ाता है cells की stickiness को कम करता है जिसे ये easily shed off हो जाते है new cells, पुराने cells की जगा ले लेते है collagen को restructure करता है जिसे इन pores की oil holding capacity कम हो जाती है तेके पिछले 20 से 30 साल का dietary graph आप देखें तो इस अरसे में refined carbs और sugar की भरमार artificial sweetners, sweet yogurts, desserts तो इन सबसे आपको बचना है अपना ख्याल रिखें आपसे मुलकात होती है next video में आलाफेस